Helo guys, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं मज़े में होंगे, मस्ती कर रहे होंगे, क्योंकि अभी अभी दिवाली ख़त्म हुई है और आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि दिवाली ख़त्म होने के बाद परेशानी किस चीज़ की होती है। तो परेशानी सबसे बड़ा प्रॉब्लम होता है हमारे आसपास का जो एयर है वो कितना साफ़ है। आप अक्सर सुनते होंगे दिल्ली का जो Air Pollution है बहुत हाई हो गया है और इसमें क्या होता है कि लोगों को बहुत सारे बीमारी होने का खतरा होता है। तो दिवाली के समय काफ़ी पटाखे फोड़ते हैं, बड़ा मज़ा आता है, बहुत सारा अनार जलाते हैं और बड़े बड़े बहुत ज़्यादा, मतलब कहने का मतलब है कि पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो आप कैसे पता कर सकते हैं कि मेरे जो आसपास में जो एयर है या मेरे शहर का जो हवा है वो मेरे शहर का हवा मेरे लिए अनुकूल है या नहीं, मेरे लिए वो सही है नहीं है या नहीं, इस हवा में हम घूम सकते हैं या नहीं, आप कैसे पता कर सकते हैं? बहुत बड़ी बड़ी मशीनें आती हैं इसके लिए, लेकिन आज मैं आपको एक उपाय बताऊंगा जिससे आप अपने मोबाइल से भी अपने शहर की हवा को चेक कर सकते हैं और चेक करने का तरीका भी बताऊंगा कि आप कितना जो पॉल्यूशन है वो लेवल, कितना लेवल में पॉल्यूशन आपका सही है, जिस लेवल में आप बाहर निकल सकते हैं, आप अपने श्वास ले सकते हैं और आप सेफ रह सकते हैं, सुरक्षित रह सकते हैं। तो दोस्तों, जो चैनल पे नए हैं मैं उनको बता दूं, मेरा नाम है सागर और आप देख रहे हैं सागर टेक यूट्यूब चैनल। तो दोस्तों, अगर आप अभी तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो आपसे रिक्वेस्ट है, आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिए। तो चलिए बात करते हैं सबसे पहले AQI, air quality index. अभी ये Air Quality Index क्या होता है? तो Air Quality Index होता है कि जो हवा में पॉल्यूशन होता है तो पॉल्यूशन का मात्रा कितना है, हवा में पॉल्यूशन कितना है, ये हमको AQI, air quality index से पता चलता है। और ये जो AQI है, इस AQI को आप बहुत सारे वेबसाइट हैं, ऐप्स हैं, मैं बताऊंगा आपको कौन सा वेबसाइट है, आप कहाँ जाके चेक कर सकते हैं, कैसे चेक कर सकते हैं, मैं सारा चीज़ बताऊंगा। तो आप किसी भी जा मोबाइल में बहुत सारे ऐप्स हैं, उस ऐप के थ्रू या वेबसाइट के थ्रू आप जा करके उसको पर्सनली चेक कर सकते हैं। तो AQI जो है, AQ का कुछ नंबर्स होता है कि कौन सा गुड कैटेगरी में है, कौन सा बैड कैटेगरी में है। तो पहले इस चीज़ को समझ लेते हैं, तब अगर आप वेबसाइट पे जाते हैं तो आपको समझ में आएगा कि अगर मेरे एरिया का, मेरे शहर का Air Pollution AQI अगर इतना है तो हमको किस तरह से अपने आप को सुरक्षित रखना है। तो सबसे पहले बता दूं कि अगर आपका, आपके शहर का AQI 0 से लेकर के 50 तक, यानी कि 0 टू 50 है, तो इसको एक गुड AQ माना जाता है, बहुत अच्छा AQ माना जाता है, मतलब आप इसको साफ हवा कह सकते हैं। और अगर यही index AQI, air quality index, यही इंडेक्स अगर आपका 51 से 100 के बीच में आ जाता है, यानी कि आपके शहर का जो एयर का AQI है वो 51 से 100 तक है, तो इसमें जो सेंसिटिव लोग होते हैं, जो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं, थोड़ा सा कुछ होने पे बीमार पड़ जाते हैं, ठंडा बढ़ गया तो सर्दी लग गया, बीमार पड़ गए, ऐसे लोगों को आउटडोर काम करने के लिए बहुत कम बोला जाता है कि आप आउटडोर मतलब बाहर का जो भी काम है उसको थोड़ा कम किया कीजिए, क्योंकि एयर में पॉल्यूशन बहुत ज़्यादा हो जाता है उस वक्त। और अगर यही AQI बढ़ करके 101 से 200 तक हो जाता है, यानी कि 101 से 200 के बीच में हो जाता है, तो इसको मॉडरेट के कैटेगरी में रखा जाता है। मतलब क्या होता है कि यहाँ पे Air Pollution बहुत ज़्यादा हो गया है और जो सेंसिटिव लोग हैं, जो अभी तक घर से जिनको कम निकलने के लिए बोला जाता था, इन लोगों के लिए खतरा पैदा हो जाता है और ये लोग बीमार पड़ने लगते हैं, क्योंकि Air Pollution नहीं होता है सही, तो जो सेंसिटिव लोग होते हैं वो इस कंडीशन में, ये कैटेगरी में 101 से लेके 200 के बीच में काफ़ी जल्दी जल्दी बीमार पड़ने लगते हैं। उसके बाद कैटेगरी आता है 201 से लेकर के 300 तक, और 201 से जो 300 जो कैटेगरी है इसको पुअर कैटेगरी माना जाता है, मतलब बहुत ही ज़्यादा ख़राब कैटेगरी जो आपको बीमार कर सकता है, अच्छा भला इंसान को भी बीमार कर सकता है। और अगर यही कैटेगरी बढ़ करके 301 से लेकर के 400 तक चला जाता है, हमारा जो एयर का AQI है वो 301 से लेकर के 400 तक अगर चला जाता है तो इसको वेरी पुअर कैटेगरी में रखा जाता है। बहुत ही ज़्यादा ख़राब कंडीशन हो जाता है उस वक्त, तब इसको वेरी पुअर कैटेगरी में रखा जाता है। और ये काफ़ी खतरनाक भी होता है और इसमें लोगों को बाहर निकलने से मना किया जाता है कि आप घर से बाहर न निकलें, जितनी ज़रूरत है उतना ही निकलें। मतलब ये समझिए तो कोरोना से भी खतरनाक है एक प्रकार से, ठीक है। और अगर यही कैटेगरी 401 से लेकर के 500 तक चला जाता है तो ये कैटेगरी सीवर कैटेगरी में आता है। सीवर मतलब सबसे ज़्यादा खतरनाक, मतलब अगर ये कैटेगरी है आपके Air Pollution में तो आप बिना मास्क के घर से बाहर नहीं निकल सकते हैं। सबसे पहले तो बहुत कम निकलना है, पूरी तरह से बंद कर दिया जाता है कि घर से निकलिए ही मत। लेकिन अगर बहुत अर्जेंट है तो आप मास्क लगा करके घर से बाहर निकल सकते हैं। और इसमें जो मास्क की कैटेगरी होती है वो P M two point five category का मास्क आपको पहनना होता है। और ये जो Air Pollution होता है ये बहुत ही खतरनाक लेवल का होता है, आप इसको ध्यान में रखिएगा। अब क्या होता है, अब मैं बता दूं आपको कि इसको आप कैसे चेक कर सकते हैं। अपने आपका शहर का एयर AQI क्या है, Air Quality Index क्या है, इसको आप अपने कैसे चेक कर सकते हैं, इस चीज़ को मैं बताऊंगा। तो खास करके क्या होता है, जो बड़े-बड़े शहर होते हैं ना, दिवाली के बाद जो AQI level होता है वो लगभग साढ़े चार सौ के ऊपर चला जाता है। आप बिलीव नहीं करेंगे, साढ़े चार सौ से ऊपर चला जाता है AQI level. इसीलिए बोला जाता है कि दिवाली में पटाखा कम इस्तेमाल कीजिए, दियों का इस्तेमाल कीजिए, दिया जलाइए, कैंडल जलाइए, बट पटाखे कम जलाइए, क्योंकि इससे Air Pollution बहुत ज़्यादा होता है, लोग समझ नहीं पाते हैं और बाद में बीमार पड़ने लगते हैं। फिर आप जितने का पटाखा नहीं जलाएंगे उससे ज़्यादा आपको डॉक्टर को देना पड़ेगा। तो इसीलिए मना किया जाता है कि पटाखे कम से कम जलाएं। अगर इस AQI के बारे में और भी डिटेल से आप जानना चाहते हैं तो आप गूगल में सर्च कर लीजिए, वहाँ पे आपको और भी डिटेल्स जानकारी मिल जाएगा इसके बारे में। आप अगर पढ़ने के शौकीन हैं तो वहाँ से जा कर के पढ़ सकते हैं। और ये पढ़ाई की बात नहीं है, जानकारी रखना ज़रूरी है, नहीं तो फिर आप बहुत जल्द बीमार पड़ सकते हैं। तो गूगल एक अच्छा मदद कर सकता है। जितनी हो सकी मैंने आपको मदद किया शॉर्ट में बनाने का, क्योंकि ज़्यादा लंबा बनाऊंगा तो Video और बहुत ज़्यादा लंबा हो जाएगा, इसलिए आप गूगल करके भी कर सकते हैं या आप कमेंट में जा करके हमसे क्वेश्चन पूछ सकते हैं। अभी बात करते हैं कि AQI आप अपने शहर का अगर जानना चाहते हैं तो ऐप है AQ weather, A double C U weather, W E A T H E R. A Q weather का ऐप भी है और वेबसाइट भी है। उस वेबसाइट में जा कर के आप देख सकते हैं जो लेवल मैंने बताया कि आपके शहर का AQI level कितना है। इसके अलावा एक वेबसाइट है air now, A I R N O W, air now जो वेबसाइट है वहाँ भी आप जा कर के अपने शहर का AQI level आप चेक कर सकते हैं और उसके अनुसार से अपने आप को सुरक्षित रख सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी? अगर अच्छा लगा तो प्लीज़ Video को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और अगर आप channel पे नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को दबाना मत भूलिएगा। बेल आइकन दबाने से क्या होगा, इसके लिए कोई चार्ज तो लगता नहीं है, लेकिन जो भी मैं Video बनाता हूँ technology से रिलेटेड वो उसका नोटिफिकेशन आपको तुरंत मिल जाएगा आपके मोबाइल में और आप आकर के देख सकते हैं।
सो थैंक यू दोस्तों इस वीडियो को देखने के लिए, समझने के लिए, मेरे यूट्यूब फैमिली जो आपका प्यार के लिए, जो आपने इतना प्यार दिया उसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया, धन्यवाद।